हेलो प्यारे बच्चों, इस वीडियो में हम गणित कक्षा 10 जो समय तीन घंटे पंद्रह मिनट है, हमारा ओरिजिनल पेपर है, यह सेट नंबर दो दो हज़ार तेईस का आठ सौ बाईस डी डब्ल्यू है। ये प्रश्न संख्या पहला हम देखेंगे जिसमें खंड अ का बहुविकल्पी प्रश्न है। कह रहा है इसमें स्टार लगा है तो ये 2024 में नहीं आएगा, लेकिन हम देखेंगे इसका क्या होगा। तो दिया है हमारा कि निम्नलिखित संख्याओं में परिमेय संख्या है। तो पहला हमारा दिया है करणी में नौ, दूसरा है करणी में तीन, तीसरा है करणी के अंदर जीरो दशमलव एक है, जीरो दशमलव एक जीरो एक एक जीरो एक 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 जीरो। यहाँ अंक बदल बदल के आ रहा है तो ये भी आपका अपरिमेय है, ये भी अपरिमेय है, करणी में तीन एक अपरिमेय है। तो पहला हमारा पहला सही हो जाएगा। तो प्रश्न संख्या एक में हमारा ऑप्शन नंबर ए जो करणी में नौ दिया है, क्योंकि इसका मान निकालेंगे तीन आएगा, यही हमारा परिमेय संख्या हो जाएगी। दूसरा दिया है कि एक समीकरण युग्म में x प्लस वाई बराबर दस और x माइनस वाई बराबर चार का हल है। इसको हम दो तरीके से लगा सकते हैं। अगर हम ऑप्शन से लेते हैं तो देखेंगे किसको किसको दोनों को जोड़ के दस आना चाहिए और घटाने पर चार आना चाहिए। तो पहला ऑप्शन पाँच और दो दिया है, पाँच दो सात हो जाएगा, दस नहीं आया कैंसिल हो गया। सात प्लस तीन बराबर दस होगा, सात में से तीन घटाएंगे तो चार आएगा, तो इसका मतलब हमारा ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। तो दूसरे का ऑप्शन नंबर बी हमारा सही होगा। तीसरा प्रश्न दिया है बिंदु पाँच नौ की वाई अक्ष से दूरी। तो वाई अक्ष से दूरी का मतलब होता है अगर हम एक्स अक्ष और वाई अक्ष बनाएं तो वाई अक्ष से दूरी कहेगा तो ये दूरी चाहिए, अर्थात यक्स का मान चाहिए। तो यहाँ पर हमारा यक्स का मान दिया हुआ है पाँच, तो हमारा आंसर जो आएगा पाँच मात्रक सी सही हो जाएगा। तो तीसरे का हमारा सी सही होगा जिसका आंसर है पाँच मात्रक। फिर आगे आएंगे अगला क्वेश्चन नंबर चार, तो चार दे दिया है, स्टार लगा है, तो ये भी 2024 की परीक्षा में नहीं आएगा, लेकिन हम देखते हैं कि यदि एक समद्विबाहु समकोण त्रिभुज की एक भुजा पाँच करणी में दो सेंटीमीटर है तो उसके कर्ण की लंबाई होगी। अब यहाँ पर प्रश्न संख्या चार में कह रहा है समद्विबाहु, इसका मतलब है दो भुजा बराबर है और समकोण है, और इसकी एक भुजा दे दिया है पाँच करणी में दो है, तो दूसरा भी हमारा पाँच करणी में दो होगा, क्योंकि इसने कहा समद्विबाहु त्रिभुज है। आगे आएंगे तो हम देखेंगे कर्ण ये हमारा हो जाएगा और कर्ण का स्क्वायर जो बराबर होता है, अगर मान लिया जाए ए बी सी, तो हमें बनेगा ए बी स्क्वायर बराबर निकालेंगे तो A C square plus B C square, अर्थात पाँच करणी में दो का स्क्वायर, फिर प्लस यही फिर हो जाएगा पाँच करणी में दो स्क्वायर, तो ये दो बन जाएगा।
यानी ये बना दो गुणे पाँच का वर्ग पच्चीस होगा, करणी में दो का वर्ग दो आएगा तो पच्चीस दूनी पचास, पचास दूनी सौ, और ए बी बराबर निकालेंगे तो सौ का वर्गमूल हमें दस मात्रक मिल जाएगा। तो हमारा ऑप्शन नंबर ये सही है क्योंकि यही हमारा दस मात्रक दिया हुआ है। तो हमारा ये बन जाएगा चौथे का ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। आगे हम आते हैं, अगला प्रश्न देखते हैं। तो अगला क्या दिया गया है हमारा प्रश्न संख्या पाँच, साइन, ये भी स्टार लगा है तो इस वर्ष ये परीक्षा में नहीं आएगा। दिया है साइन स्क्वायर अठारह अंश माइनस कास स्क्वायर बहत्तर का मान निकालना है। तो पाँचवें में हम आएंगे, दिया है हमारा साइन स्क्वायर अट्ठारह माइनस कास स्क्वायर बहत्तर अंश है। तो यहाँ बन जाएगा हमारा साइन स्क्वायर अट्ठारह माइनस, इसको अगर हम बदलेंगे तो लिखेंगे कास नब्बे माइनस थीटा, नब्बे माइनस बहत्तर यहाँ पर आना चाहिए, तो अट्ठारह घटा देंगे तो ये बहत्तर चला आएगा। तो ये बन जाएगा हमारा साइन स्क्वायर अट्ठारह माइनस साइन स्क्वायर अट्ठारह, क्योंकि कास नब्बे माइनस थीटा बराबर साइन थीटा होता है। ये इससे कैंसिल होकर जीरो आ जाएगा और हम देखेंगे हमारा जीरो ऑप्शन नंबर बी है, तो पांचवा का ऑप्शन नंबर हमारा बी सही हो जाएगा। छठवां भी स्टार लगा हुआ है और दिया है हमारा किसी धनात्मक सम पूर्णांक पी के लिए प्रत्येक धनात्मक विषम पूर्णांक का रूप होगा, यानी पी यहाँ पर धन है और कह रहा है विषम पूर्णांक आना चाहिए हल करने पर। अगर पी हमारा यहाँ पर पूर्णांक है और धनात्मक है और कह रहा है किसी धनात्मक सम पूर्णांक पी, पी माने यहाँ पर हमारा सम है, तो पहला ऑप्शन अगर हम लेते हैं तो इसमें दिया हुआ है पी, अगर यहाँ पर हम सम लेंगे तो इसका मान हमें विषम नहीं मिल पाएगा, तो हमारा पहला कैंसिल हो जाएगा। दूसरा आ जाएंगे तो p प्लस वन है, अगर यहाँ हम सम दो लेते हैं तो दो प्लस एक बराबर तीन, अगर हम चार लेते हैं तो चार प्लस एक बराबर पाँच, और अगर हम छः लेते हैं तो छः प्लस एक बराबर सात, यानी विषम संख्या मिल जाएगी। तो यही हमारा ऑप्शन नंबर मिल जाएगा बी। तो यहाँ बन जाएगा हमारा क्वेश्चन नंबर यानी छः का बी सही हो जाएगा, जिसका ऑप्शन है पी प्लस वन। आगे आ जाएंगे, हम देखेंगे क्वेश्चन नंबर हमारा सात। तो सात में क्या दिया गया है कि यदि संख्याओं सात आठ यक्स ग्यारह चौदह का समांतर माध्य यक्स है तो यक्स का मान ज्ञात कीजिए। तो समांतर माध्य जो बराबर हमारा होता है, तो समांतर माध्य यानी ये बराबर होता है, यानी सिग्मा यक्स अपान एन होता है। और सिग्मा यक्स में सभी वही मान रखेंगे, सात आठ यक्स ग्यारह, यानी सात प्लस आठ प्लस यक्स प्लस ग्यारह, फिर उसके बाद प्लस चौदह है और बटे एक दो तीन चार पाँच पद है, पाँच का भाग देंगे और यही समांतर माध्य आएगा। और माध्य भी कह रहा है यक्स है तो इसके बराबर यक्स लिख देंगे, तिर्यक गुणा कर देंगे तो पाँच यक्स बराबर होगा, जोड़ेंगे आठ सात पंद्रह, पंद्रह में ग्यारह जोड़ेंगे तो आपका सोलह दस छब्बीस, छब्बीस में चौदह जोड़ देंगे तीस दस चालीस हो जाएगा, तो चालीस प्लस यक्स बना, यक्स जाके घट जाएगा तो चार यक्स बचेगा बराबर चालीस होगा, और यक्स बराबर निकालेंगे चार का भाग दे देंगे तो हमारा आंसर दस आ जाएगा, और दस हमारा ऑप्शन नंबर बी में है, तो यानी सतवां का हमारा जो ऑप्शन नंबर बी है वही सही हो जाएगा। अब हम लेते हैं क्वेश्चन नंबर आठ। करा यदि द्विघात समीकरण x square plus b x plus c बराबर जीरो के मूल समान है तो सी का मान ज्ञात करना है। आठ में दिया हुआ है हमारा समीकरण a x square plus b x plus c बराबर जीरो, और करा इसके मूल समान है, मूल समान के लिए भी व्यक्त कर डी बराबर जीरो होता है, यानी b square minus four a c बराबर जीरो होगा। ये दूसरी तरफ चला जाएगा तो फोर ए सी बन जाएगा प्लस, क्योंकि माइनस था, और इधर बी स्क्वायर बचेगा। सी का मान निकालना है, इसका गुणा है भाग हो जाएगा तो सी बराबर बन जाएगा b square upon four a, और यही हमारा आंसर होगा। और b square upon four a हमारा ऑप्शन नंबर डी है, तो इसमें आठवां के ऑप्शन नंबर डी हमारा सही हो जाएगा। आगे हम देखते हैं प्रश्न संख्या नौ। तो प्रश्न संख्या नौ में क्या दिया गया है कि दिए गए चित्र में यदि हम ऊपर ले लेते हैं चित्र को, तो कह रहा है कि चित्र में यदि ए डी बराबर एक्स प्लस तीन है, यानी ए से लेकर डी तक एक्स प्लस तीन, और बी डी बराबर हमारा दिया हुआ है तीन एक्स प्लस उन्नीस है सेंटीमीटर। फिर आगे कह रहा है ए ई बराबर एक्स है, ई सी बराबर दिया हुआ है, और कह रहा है डी ई पैरेलल बी सी है, तो एक्स का मान ज्ञात करना है। क्योंकि यहाँ आएंगे एक त्रिभुज यहाँ बना हुआ है, एक पूरा त्रिभुज है, तो ये छोटा वाला त्रिभुज और पूरा त्रिभुज समरूप होंगे, क्योंकि ये समांतर रेखाएं हैं। यह कोण इस कोण के बराबर और ये कोण इस कोण के बराबर होगा, और एक कोण कॉमन होगा। पहले का तीनों कोण पूरे के तीनों कोण के बराबर है, तो दोनों त्रिभुज हमारे समरूप होंगे। समरूप की विशेषता है दो टाइप से, इतना बटे इतना बराबर इतना बटे इतना लिख सकते हैं। इतना का मतलब हो गया यक्स प्लस तीन। क्वेश्चन नंबर नौ में हमारा बनेगा यक्स प्लस तीन बटे फिर बटे नीचे वाला तीन एक्स प्लस उन्नीस हो जाएगा, तीन एक्स प्लस उन्नीस बराबर, अब ऊपर वाला हम लेंगे तो एक्स आ जाएगा और बटे नीचे वाला ले लेंगे तीन एक्स प्लस चार हो जाएगा, तो तीन एक्स प्लस चार हो गया। अब हमें क्या करना है, तिर्यक गुणा कर देना है। गुणा करेंगे तो तीन एक्स का गुणा करेंगे तो तीन एक्स स्क्वायर प्लस तीन एक्स का गुणा तीन में करेंगे तो नौ एक्स, फिर चार का गुणा करेंगे तो चार एक्स और चार का गुणा तीन में करेंगे तो चार तीन बारह हो जाएगा। अब इधर हम गुणा करेंगे तो यक्स का तो बन जाएगा तीन एक्स स्क्वायर और यक्स का गुणा उन्नीस में होगा तो उन्नीस यक्स बनेगा। ये तीन एक्स स्क्वायर दूसरी तरफ जाएगा तो हमारा कैंसिल हो जाएगा, नौ और चार जोड़ देंगे तो तेरह यक्स और प्लस बारह ये बराबर उन्नीस होगा। बा तेरह यक्स ले जाके घटा देंगे हमारा तो उन्नीस यक्स में से तेरह यक्स घटाएंगे छः यक्स आएगा, इधर बारह मिलेगा। यक्स बराबर निकालेंगे तो बारह बटे छः हो जाएगा और छः का भाग दे देंगे तो छः दूनी बारह, यानी यक्स का मान हमें यहाँ दो मिल जाएगा। और ऑप्शन हमारा यक्स बराबर दो हमारा ऑप्शन नंबर सी है, इसका मतलब है हमारा ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। रोको। अब इसमें प्रश्न संख्या दस है, एक से दस तक की धनात्मक सम संख्याओं का समांतर माध्य में ज्ञात करना है। तो एक से अगर हम दस तक धनात्मक सम संख्या लेंगे तो दो चार छः आठ दस होगा, सब में अंतर बराबर है तो जो समांतर माध्य होता है, ट्रिक हमारा है कि पहला प्लस अंतिम बटे दो होता है, तो दो प्लस दस बटे दो यानी बारह बटे दो, और बारह में दो का भाग दे देंगे तो हमारा आंसर छः आ जाएगा और छः हमारा डी है, तो इसका मतलब ऑप्शन नंबर हमारा डी सही हो जाएगा। अगला है संख्या एक सौ छप्पन का अभाज्य गुणनखंड होगा, तो हम क्या करेंगे, ग्यारह में एक सौ छप्पन का खंड कर देंगे, तो दो से काटेंगे, दो सत्ते चौदह, दो अट्ठे सोलह, दो तिहाई दो नौ अठारह, तीन से काटेंगे तेरह आएगा, फिर तेरह से काट देंगे तो एक आ जाएगा। तो यहाँ हमें क्या मिलेगा, अभाज्य गुणनखंड दो घाते दो मिल जाएगा और तीन मिलेगा और तेरह मिलेगा, तो दो घाते दो घाते दो गुणे तीन गुणे तेरह, तो दो घाते दो गुणे तीन गुणे तेरह बी में है, इसका मतलब हमारा ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। अगला आ जाएंगे बारह नंबर, यदि एक वर्गीकृत आंकड़े का माध्य और बहुलक क्रमशः दिया है तो इसका माध्यक होगा। अब हमारा सूत्र जो होता है यानी बहुलक बराबर, बहुलक ये बराबर होता है तीन माध्यक और माइनस होता है दो माध्य। तो यहाँ हम आ जाएंगे तो बहुलक, यहाँ पर दिया क्या है कि वर्गीकृत आंकड़े का माध्य और बहुलक, पहला माध्य दूसरा बहुलक, बहुलक हमारा बारह है तो यहाँ हम बारह लिख देंगे।
फिर आ जाएंगे, पहला माध्य है तो यहाँ माध्य के स्थान पर उसको रखेंगे, तो तीन गुणे माध्यक और माइनस दो गुणे। अब दिया है यहाँ पर माध्य हमारा दे दिया है, कितना है, माध्य दिया है चौबीस, तो यहाँ हम चौबीस लिख देंगे। और पहला क्या दिया हुआ था, बहुलक, बहुलक बारह दिया है, तो यहाँ आ जाएंगे तो ये चौबीस दूना अड़तालीस आके जुड़ जाएगा, तो बारह प्लस अड़तालीस बराबर हो जाएगा तीन माध्यक। अब ये दोनों जोड़ देंगे, आठ दो दस, पाँच एक छः हो जाएगा, तीन का भाग दे देंगे तो हमें बीस मिल जाएगा और हमें माध्यक मिल जाएगा बीस, और माध्यक बीस हमारा बी में दिया हुआ है, तो ग्यारह का ऑप्शन नंबर हमारा बी सही हो जाएगा। आगे हम आते हैं प्रश्न संख्या तेरह में। तो तेरह क्या दिया है हमारा, यदि रैखिक समीकरण युग्म दो एक्स प्लस तीन वाई बराबर पाँच, चार एक्स प्लस के वाई बराबर दस के अपरिमित रूप से अनेक हल हैं, तो के का मान आपको बताना है। स्टार लगा है, दो हज़ार चौबीस में नहीं आएगा, लेकिन इसको हम देखते हैं। प्रश्न संख्या तेरह में समीकरण दिया गया है हमारा पहला दो एक्स प्लस तीन वाई, दो एक्स प्लस तीन वाई बराबर दिया है हमारा पाँच, और दूसरा समीकरण है चार एक्स प्लस के वाई दिया है, के वाई, और ये बराबर हमारा दे दिया है, कितना दिया है, दस दे दिया है। और अनंत अनेक हल होने के लिए A one upon A two equal to होता है B one upon B two, और यही बराबर C one upon C two होता है। तो A one upon A two यानी दो बटे चार होगा, और बी वन बटे बी टू यानी तीन बटे के होगा। तिर्यक गुणा करेंगे या यहीं काट देंगे, दो दूनी चार, तिर्यक गुणा कर देंगे तो के बराबर हमें छः मिल जाएगा, और के बराबर छः हमारा ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। तो यहाँ पर हमारा ऑप्शन डी सही हो जाएगा। चौदह नंबर में भी स्टार लगा है, ये दो हज़ार चौबीस में नहीं आएगा। कह रहा है कि त्रिभुज यानी ए बी सी और बी डी ई दो समबाहु त्रिभुज इस प्रकार हैं कि डी भुजा बी सी का मध्य बिंदु है, त्रिभुजों ए बी सी और बी डी ई के क्षेत्रफलों का अनुपात होगा। तो एक त्रिभुज ए बी सी है, दूसरा बी डी ई है। तो आ जाएंगे, एक त्रिभुज हम बनाएंगे जिसका नाम रखेंगे ए बी और सी। अब अगला इसमें जो दिया गया है बी डी ई है, बी है, अब डी, अब डी बिंदु हमें देखना है कहाँ है। करा डी भुजा बी सी का मध्य बिंदु है, तो ये बी सी का मध्य बिंदु हमारा दे दिया गया है, कौन, डी है। और कह रहा है कि त्रिभुज ए बी सी और बी डी ई, तो बी डी और ई एक ले लेंगे। अब हम देखेंगे ई बिंदु कहाँ है। कह रहा है इतने के दो समबाहु त्रिभुज इस प्रकार हैं कि डी भुजा बी सी का मध्य बिंदु है, त्रिभुजों एक दिया है ए बी सी और बी डी ई, तो बी डी ई, ई बिंदु एक चाहिए। इसमें हम आएंगे प्रश्न संख्या पंद्रह में, यदि कास ए बराबर सात बटे पच्चीस तो टेन ए प्लस काट ए का मान ज्ञात करना है। तो हम आएंगे कास ए बराबर है सात बटे पच्चीस और कास थीटा बराबर होता है आधार और बटे कर्ण होता है। तो यहाँ आ जाएंगे, एक त्रिभुज बनाएंगे जिसका आधार हमारा सात है और कर्ण पच्चीस है। अब हम पाइथागोरस प्रमेय से इसका मान निकाल लेंगे तो ये चौबीस आ जाएगा। अब हमें चाहिए क्या दिया गया है, मान निकालना है tan A plus cot A, tan A और प्लस काट ए। तो टेन ए बराबर होता है लंब बटा आधार, लंब हमारा यहाँ चूँकि ए है, लंब हमारा चौबीस और आधार हमारा सात होगा, काट उल्टा होता है तो सात बटा चौबीस हो जाएगा। तिर्यक हम गुणा कर देंगे, चौबीस का गुणा चौबीस में तो चार चौक सोलह, चार दूनी आठ दूनी सोलह, एक सत्रह के साथ हासिल एक, दो दूनी चार, एक पाँच हो जाएगा, सात सते उनचास हो जाएगा, नीचे सात गुणे चौबीस हो जाएगा। अब हम जोड़ेंगे तो नौ छः पंद्रह पाँच हासिल एक होगा, सात चार ग्यारह एक बारह और छः बटे नीचे हमें मिल जाएगा सात चौक अट्ठाईस, सात दूनी चौदह दो सोलह हो जाएगा। तो हमारा आंसर बना छः सौ पच्चीस बटे एक सौ अड़सठ। तो यहाँ हम देखेंगे छः सौ पच्चीस बटे एक सौ अड़सठ हमारा डी ऑप्शन है, तो पंद्रह का ऑप्शन नंबर हमारा डी सही हो जाएगा। आगे हम देखेंगे प्रश्न संख्या सोलह। तो सोलह दिया गया है स्टार, इसका मतलब इस वर्ष परीक्षा में नहीं पूछेगा चौबीस में। यदि दो वृत्तों की त्रिज्याएं क्रमशः चार तथा तीन सेंटीमीटर हैं तो इन वृत्तों के क्षेत्रफलों के योग के बराबर क्षेत्रफल वाले वृत्त की त्रिज्या। तो अगर हम मान लें एक हमारा पाई आर स्क्वायर हो गया, तो एक है पाई आर वन स्क्वायर और दूसरा है पाई are to square. अब यहाँ पर पाई कॉमन ले लेंगे तो बन जाएगा R one square plus R two square, यहाँ पाई आर स्क्वायर होगा, पाई से पाई कैंसिल हो जाएगा। दोनों त्रिज्याएं चार और तीन दिया गया है, तो पहला चार का स्क्वायर तीन का स्क्वायर सोलह प्लस नौ यानी पच्चीस आएगा, और आर स्क्वायर था, आर बराबर निकालेंगे तो वर्गमूल पाँच मात्रक, और यही हमारा आंसर बन जाएगा। अब हम देखेंगे पाँच मात्रक ए है तो हमारा ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। अगला आ जाएंगे सत्रह नंबर। तो सत्रह में दिया है द्विघात समीकरण एक्स स्क्वायर माइनस तीन एक्स माइनस दस के मूल हैं।
दिया है एक्स स्क्वायर है माइनस तीन एक्स है माइनस दस बराबर जीरो। तो यहाँ हम गुणनखंड अगर करेंगे दस इक्का दस और पाँच दूनी दस, पाँच में से दो घटाएंगे तीन आएगा, तो बनेगा एक्स स्क्वायर माइनस पाँच एक्स प्लस दो एक्स और माइनस दस बराबर जीरो, क्योंकि पाँच एक्स में से दो एक्स घटेगा तो माइनस तीन एक्स बन जाएगा। जोड़ा बनाएंगे एक्स कामन एक्स माइनस पाँच होगा प्लस दो कामन होगा एक्स माइनस पाँच होगा, तो हमें मिलेगा एक्स माइनस पाँच और दूसरा मिलेगा एक्स प्लस दो और बराबर हमारा जीरो दिया हुआ है। पहला से अगर हम जीरो करके मान निकालेंगे तो ये माइनस है प्लस हो जाएगा, दूसरे से निकालेंगे तो ये प्लस है माइनस हो जाएगा, तो हमारा आंसर बनेगा पाँच माइनस दो, पाँच माइनस दो हमारा ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। तो यहाँ हमारा ऑप्शन नंबर बी सत्रहवां का सही होगा। आगे आएंगे हम प्रश्न संख्या ले लेंगे अट्ठारह। तो अठारह में क्या दिया है, यदि समतल मैदान पर एक मीनार की छाया की लंबाई उसकी ऊंचाई की करणी में तीन गुनी हो तो सूर्य का उन्नयन कोण ज्ञात कीजिए। यहाँ आएंगे, एक मीनार है, इधर सूर्य है, तो सूर्य इसकी छाया बनाएगी तो छाया हमें नीचे मिलेगी। और कह रहा है यहाँ पर छाया की लंबाई उसकी ऊंचाई की करणी में तीन, अगर ये एच है तो ये करणी में तीन गुना है। तो यहाँ पर हमारा सूर्य का उन्नयन कोण अर्थात ये कोण थीटा पूछ रहा है, तो इसके सामने की भुजा लंब आधार है यानी टेन लगेगा, तो टेन थीटा बराबर होगा लंब यानी एच बटे आधार करणी में तीन एच, और ये इससे कैंसिल होकर एक बटा करणी में तीन आएगा, और ये टेन तीस का मान है, और इधर हमारा था टेन थीटा, तो टेन से टेन कैंसिल होकर थीटा बराबर तीस अंश मिल जाएगा और यही हमारा ऑप्शन सही हो जाएगा। तो तीस हमारा सी है, इसका मतलब है हमारा ऑप्शन नंबर सारी सी है, तो इसलिए हमारा ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। आगे आएंगे उन्नीस भी स्टार लगा है, परीक्षा में नहीं पूछेगा चौबीस में, और बीस में भी स्टार लगा हुआ है, इसका मतलब ये भी हमारा दो हज़ार चौबीस की परीक्षा में नहीं आएगा। इसके नीचे खंड ब के लिए आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ से जा कर के इसके आगे के प्रश्नों को देख सकते हैं। धन्यवाद।